दोस्तों MP Board 10th Class का रिजल्ट आ चुका है और साथ में 12th Class का रिजल्ट भी आज के दिन ही आ गया है एक ही Portal के मादब से आप 10th Class और 12th Class दोनों का रिजल्ट देख सकते हैं केसे देखना है चलिए मैं बता देता हूँ सबसे पहले आपको Chrome Browser को Open कर लेना है Chrome Browser को Open करने के बाद में यहाँ पे आपको Google पे टाइम करना है mpresult.nic.in इसको टाइप कर देना है टाइप करते ही फर्स्ट नमर पे आपको mpresult.nic.in की official website आ जाएगी इसी पे आपको क्लिक कर लेना है क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपको फर्स्ट नमर पे HSC Class 10th Examination Board Result 2024 फर्स्ट नमर पे टेंधी क्लास का आप रिजल्ट देख सकते हैं उसी के नीचे आप 12th क्लास का रिजल्ट हाई 2nd क्लास का रिजल्ट यहाँ पे देख सकते हैं अगर आप 10th क्लास का रिजल्ट देखना चाहते हैं तो फर्स्ट नमर पे 10th पे आपको क्लिक कर लेना है क्लिक करते ही यहाँ पे आप official website पे आजाते हैं यहाँ पे आपको आपका admit card में से देखके यहाँ पे फर्स नमर पे roll number डाल देना है और उसी के नीचे आपको आपके admit card में से application number डाल देना है application number और roll number डालने के बाद में submit पे क्लिक कर देना है submit पे क्लिक करते ही आपका result आपके साबने आ जाएगा आप उसे print रिकाल सकते हैं या पिर उसे आपके PDF में save भी कर सकते हैं दोस्तो वीडियो केसी लगी वीडियो को लाइक कर देना चेनल पर पहली बार आए हो तो चेनल को subscribe कर देना ऐसी ही informative वीडियो के लिए धन्यवाद दोस्तो